Hello friends and welcome to My Legal Code. I am Ashuar Lawania and today the question of our legal series is how to ask free legal aid from courts in India. तो आज इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे लेकिन इससे पहले आप हमें follow कर सकते हैं Instagram, Facebook, Twitter or Telegram पर. आपको सर्च करना है My Legal Code और उसे subscribe करना है और आप इस lecture का PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं Telegram चैनल से. तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का topic. तो आज का हमारा topic है Steps to Get Free Legal Aid. मतलब कि हमारे देश में किसी भी नागरिक को जरूरत में मुफ्त कानूनी सहायता चाहिए होगी तो वो किस तरीके से प्रोसीड करेंगे. तो हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे. मैंने कुछ पॉइंट्स दे रखे हैं Free Legal Aid is provided to each and every citizen by District Courts, High Courts and Supreme Court. मतलब भारत के किसी भी नागरिक को अगर कानूनी सहायता चाहिए तो हमारे देश की Judiciary यानि की न्यायपालिका इस तरीके की कानूनी सहायता की गैरंटी देती है. और इस बात की गैरंटी हमारे देश का समविदान अनुच्छे 39A, अनुच्छे 49A के तहर देता है. तो मतलब कभी जरूरत में आप Free Legal Aid ले सकते हैं. लेकिन इसके लिए करना क्या होगा? Go to court and ask about Free Legal Aid room. देखिए इसके लिए court जाएए, वहाँ पर जाकर किसी से भी मुफ्त कानूनी सहायता का एक कक्स पूछिए, जो एक room होता है, office होता है, जहांसे Free Legal Aid के बारे में proceed किया जात करवाएंगे. यहां पर लिखा हुए, officer will get a form filled by you. आपको form fill करवाएंगे, एक formality होती है, court की, उसके बाद में. देखिए, यहां पर मैंने एक topic दिया है, एक point दिया है, whoever wish to get a case resolved through लोक अदालत, they can move freely without any problem. मैंने लोक अदालत का एक वीडियो बना रखा है, अगर चाहें तो आप उससे समझने के लिए देख सकते हैं, तो यहां पर यही बात है, कुछ लोग लोक अदालत से अपना case dispute resolve करवाना चाहते हैं, तो इसमें कोई problem नहीं हो, वो freely वहाँ पर move कर सकते हैं. An NGO, Non-Governmental Organization, functioning under jurisdiction can be called out. ठीक है, ऐसे case में जब आपको free legal aid चाहिए, मुफ्त कानूनी साहता चाहिए, तो आप NGO, NGO जो न्यायक शेत्र के अंदर रहकर के काम करती हो, जिनके हाथ में न्यायक करने की authority मिली हुए, आप ऐसी NGO की help भी ले सकते हैं. ठीक है, इसके बाद जो point है, last point है, यह मैंने specially, सब भारतिय नागरेकों के लिए जोड़ी है, specially for them, जो अपने rights को use करने में डरते हैं, उनके अंदर confidence की कमी है, तो देखो मैं उनसे यही कहना चाहूँगा, no one can induce anyone, stay on the rights given to everyone, so demand those rights with confidence, इसका मतलब बस यही है, कि आपको कोई बहका नहीं सकता, आप अपने अ यह था हमारा आज का whole topic, और यह topic आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, और आपको हमेशा की तरह बहुत अच्छा लगा होगा, इसी तरीके की और भी कानूनी जानकारियों के लिए, आप हमारे वीडियो को देखते रहिए, like कीजिए, comment कीजिए, share कीजिए, thanks to be with my legal court, thanks for following, best of luck, bye-bye.